शादी का सीजन है, शॉपिंग भी करनी है और कोरोना का भी डर है। ऐसे में आपको घबराने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। बिग ब्लिस है आपके साथ। अभी डाउनलोड करें बिग ब्लिस ऐप और सिर्फ 10 मिनट में पाए अपना सारा सामान। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।
इसी के साथ बात करें यहाँ से अगर अब सोयाबीन की, तो सोयाबीन में देख रहे हैं कि हम फरवरी वायदा 6740 पर ट्रेड कर रहा है, 6750 का ही लगा चुका है, ढाई फीसदी की तेजी है। और मार्च वायदा 6786 पर ट्रेड कर रहा है, 6786 का ही हाई है, तीन फीसदी का ऊपरी सर्किट सोयाबीन के मार्च वायदे में देखने को मिल रहा है। हम देख रहे हैं कि विदेशों में जो सोयाबीन में लगातार तेजी देखने को मिल रही है, उसका असर घरेलू वायदा और हाजिर बाजार दोनों पर ही देखने को मिल रहा है। ब्राजील और अर्जेंटीना में सोयाबीन के उत्पादन में जो लगातार कटौती के अनुमान लगाए जा रहे हैं, उसके चलते विदेशों में जो तेजी आई है, अमेरिकी सोयाबीन वायदा तेज देखने को मिल चुका है, 1600 के ऊपर जा चुका है और घरेलू वायदा बाजार भी अब धीरे-धीरे तेजी की ओर ही जाता हुआ नजर आ रहा है। अब यहाँ से जो जानकार अब अनुमान लगा रहे हैं घरेलू वायदा का सोयाबीन का, वो लगा रहे हैं कि 6900 से 7000 तक सोयाबीन की कीमतें अभी देखने को मिल सकती हैं आने वाले दिनों में। और अगर कीमतें उसके ऊपर सस्टेन होती हैं तो 7000 के भी जो पार है सोयाबीन की कीमतें जाती नजर आ सकती हैं। तो फंडामेंटली अगर भारत में अगर प्रोडक्शन बढ़ा है सोयाबीन का, अगर सोपा के द्वारा ऐसा अनुमान जताया गया था जो जिसमें सोपा ने कटौती भी करी, उसके बावजूद भी जो सोयाबीन का वायदा बाजार है इस बार अच्छा खासा ही देखने को मिल रहा है। वायदा बाजार ज्यादा टूटता हुआ नजर नहीं आया है। और इसी बीच एक और खबर निकल के सामने आई है कि इंडोनेशिया का जो आ, ट्रेड मिनिस्ट्री है, वहाँ के जो ट्रेड मिनिस्ट्री है उन्होंने कहा है कि आने वाले समय में जिस हिसाब से सोयाबीन की कीमतों में पूरे वैश्विक स्तर पर तेजी बनी है, तो ये भी हो सकता है कि सोयाबीन से जो बने उत्पाद हैं जैसे कि सोया मिल्क हुआ, सोयाबीन पाउडर हुआ, सोयाबीन टोफू हुआ, उसमें भी तेजी देखने को मिल सकती है। और आपको बता दें कि जो एशियन कंट्रीज़ हैं जैसे कि चाइना, इंडोनेशिया, मलेशिया, यहाँ पर सबसे ज़्यादा सोयाबीन का इस्तेमाल किया जाता है। एशियन कंट्रीज़ में सबसे ज़्यादा सोयाबीन की खपत की जाती है, जिसकी वजह से अगर सोयाबीन की सप्लाई की चिंता रहती है और सप्लाई आ, कम आगे देखने को मिलती है तो उसके मद्देनज़र जो सोयाबीन प्रोडक्ट्स हैं उनकी भी कीमतों में उछाल देखने को मिल सकता है। तो ओवरऑल रुझान सोयाबीन की कीमतों में आगे तेजी वाला ही रहने वाला है।